लगता है भया आ गए ममी पापा देखो भया आ गए अरे तुम तैयार नहीं हुए तारलिंग तुम तैयार क्यों नहीं हुए खाना खाने बाहर जाना था न अरे बाहर में गया बाहर जाना यहां सब कुछ एक एक करके हाथ से निकलता जा रहा है पैक्टरी बंद हो गई है तो चाथ आप सोचा था यह फ्लैट बेचकर पैक्टरी दुबारा शुरू करूँगा लेकिन यह फ्लैट बिकने को तैयार ही नहीं लोग आते तो हैं पर पता नहीं क्यों प्लैट बिना स्वारी आरे में ने क्या है सब मेरी वजह से मेरी वजह सब तुम्हारी वजह से हुआ ए ओके अम सॉरी हम क्यों लड़ रहे हैं लड़की क्या फायदा जल्दी जेज करूं बाहर चलते हैं देखो प्लीज मेरा बाहर जाने का बिलकुल मूड नहीं ओके बाबा कोई बात नहीं एक काम करती हूं खाना घर पर बंगा लेती हैं ना उचियर रहा जल्दी जाने टेवर पर आजाओं, ओके? बेटा क्या हो गया है तुम्हें इतने परिश्यान क्यों लग रहे हो पबली मुझे लगता है हमारा पास्ट हमें हॉंट कर रहा है कैसी पहकी बहकी बाते कर रहे हो तुम मैं सच कह रहा हूं मैंने अभी मां नंदीनी पापा और ममी को देखा है तुम जानते हो, तुम जानते हो कि क्या हुआ था यह सी बाते कर रहे हो, क्या हो गया है तुम्हें में समझ में आरा मुझे क्या हो रहा है, I'm sorry यह बात राज बनके रह गए नंदीनी तुम्हारी मौत हादसा थी या खुदकुशे मेरी मौत मेरी मौत से पहले, मेरी मां दस्वे माले से नीचे किर गए थी मैंने अपने पापा को भी वैसे ही मरते हुए देखा है तुम तो मर चुकी थी ना, तुमने आत्मात्या की थी ना सब तो यह कहते हैं के पर तुम बोल के सरे हो, तुम मुझे बताओ तुमने आत्मात्या की थी? रिचा, किससे बात कर रही हूँ? मा यहाँ, यहाँ नंदनी अवस्ति की तस्वीर थी मा, वह मुझे बात कर रही थी कैसी बैके-बैके बाते कर रही हो? मा मैं सच कह रही हूँ, अभी थोड़ी देर पहले इस सारी कमरी का एक्टमस्वेट एकदम अलग था और और अचानक से पता नहीं कहां से एक तेज हवा आई और सारी कमरी की लाइट्स फ्लिकर करने लग पड़ी मा नंदनी अवस्ती, यही अभी मुझसे बात कर रही थी मा, मा मैं सच कह रही हूँ, वो मुझसे कुछ कहनी की कोशिश कर रही थी मा पेटा, यह तुम रात-रात पर जाग कर जो सब करती हो देखो मा, जो रिसर्च मैं कर रही हूँ, उसके लिए मुझे, मुझे जागना पड़ता है लिटा, मैं जानती हूँ, लेकिन यह सब काम दिन में भी तो हो सकता है अब इतनी रात-रात पर जागोगी, तो पता नहीं क्या-क्या सूचेगा, क्या-क्या दिखेगा अब रात बहुत हो गई है, सो जाओ शायद तुम ठीक क्या रियों मा, मैं नहीं कुछ इमैजन किया होग। मा, पापा सो गए? हाँ, वो तो कपके सो गए? चलो, तुम भी सो जाओ, मैं कमारे साथ चलती हूँ, आप अब तुम भी सो जाओ, मैं पाओ, पाओ, मैं नहीं रात पाओ, वो तुम भी साथ बहुत हाँ, हाँ बहुत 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 झाल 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 कौन है वहाँ झाल झाल क्या हुआ यहाँ झाल झाल यहाँ यहाँ झाल यह चाल करते हैं लेकिल पहले आप इसमें एंट्री कर दीजिए और इस वक्त मैं किसी सब्जेक्ट पर रिसर्च कर रहे हूं इसी सलसले में मुझे आपकी मदद चाहिए थी कैसी मदद जी मेरा सब्जेक्ट है आत्मत स्योसाइड इसमें मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूं मैं आपसे आपके बेहन नंदनी के बारे में कुछ बात करना चाहते हूँ. देखे, मैं कोई बात नहीं करना चाहता, आप प्लीज यहां से जाएए. आप मेरी बात तो सुनिये. मैंने कहा ना मुझे कुछ नहीं कहना, आप मेरे पुराने जखम को रखने आईए. मैं तो सिर्फ यह जाना चाहती हूँ कि आखिर नंदनी खुदकुशी, शरब, शरब, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, अगर तुम लड़की नहीं होती न, तो मैं बहुत बुरी तरह तुमसे पेश आता, चली जाने आँसे, देख, देख. क्या हुआ, यह लड़की कौन थी? जैनलिस थी, पूछ रही थी कि नंदीनी ने आत्मात थी है क्योंकि. स्टुपड पीपल. आओ, बेटी, आओ. बैठो. हमने तो तुम्हारा काम कर दिया. यह है एसीपी साब, मिस्टर राठोर. हलो. हलो. मुझे आपके पापा ने बताया कि आप नंदीनी के भाई से मिलने गई थी? जी, मैं अवस्ती जी से मिलने उनके घर गई थी. अच्छा. मैं नंदीनी के बारे में उनसे कुछ पूछना चाहती थी, लेकिन उन्होंने मेरे किसी भी सवाल का जवाब देने से मना करती थी. इनफेक्ट उन्होंने मेरी इंसल्ट करके मुझे घर से बाहर निकाल दी. यह अवस्ती फाइबर की मूर्थिया एक्सपर्ट करता है. इसकी रामलाल इंडस्टियल स्टेट में फैक्ट्री हैं. यह केस कुछ ऐसा है. 27 डिसमबर की रात को, अवस्ती के माबाप और उसकी बहन नंदीनी, तीनों अपने ही बिल्डिंग के कमपॉंड में मुर्दा पाए गएं. पोस्ट मार्टम के रिपोर्ट के बाद इस बात का पता चला, कि तीनों ने या तो एक साथ छलांग लगा कर खुदकुशी की है, या किसी ने तो उन्हें दस्वे माले से धकेल दिया है. वहां से कोई सुसाइड नोट भी नहीं मिली, या ऐसा कोई सुबुत नहीं मिला, जिससे ये बात सावित हो, कि पीपी अवस्ती ने अपने माबाप और अपनी बहन नंदीनी को दस्वे माले से नीचे भेका हो, और पीपी अवस्ती देखने में तो ऐसा लगता भी नहीं, और जब यह हाथसा होने वाला था, उसके ठीक पांच मिनिट पहले मिस नंदीनी अवस्ती पुना से आई थी, वाच्मन ने उसे उपर जाते हुए भी देखा है, यह पहले ऐसी अजीब मिस्ट्री है, कि लाग कोशिशों के बावजूद भी पुलीस इसे सॉल नहीं कर सकी, हमने बाकी के बातों को भी गाउर किया, जैसे नंदीनी एंबी बेस कर रही थी, हर तरब से उसकी फानेशल पोजीशन अच्छी थी, उसके माबब सुखी थे, उन्हें कोई तकलिप नहीं थी, और सच कोई तो ये बात मुझे लगी है, कि ये केस मैं सॉल नहीं कर सका, तो सर इस मिस्ट्री में आप किस नतीजे पर पहुंचे, ये मेरी नजर में तो बस एक हदसा है, गो किसे, ऐसे कि जैसे बालकनी से कोई तो गिर रहता, उसे बचाने दूसरा गया, दूसरे को बचा पर टाइप किया, ये लेटर मिला है, इसमें नंदनी ने खास बात की दरफिशा रखिया, मुझे भी इसी की तलाश है, अब क्या बताऊ एसी पी साब, कुछ दिनों से कुछ अजीब-अजीब सा हो रहा है, अब मैं आप से कुछ कहूँग, आपको यकीन नहीं आएगा, मै समझे कि मैंने उसे मरते हुए देखा है, इसका मतलब यह है, कि कहीं न कहीं कुछ गडबर जुरूर है, कोई तो ऐसा है, जो कानून के साथ खिलवाड कर रहा है, एनिवे, मैं चलता हूँ, और हाँ, ये मैं अपने पास रखता हूँ, ओके, आईए, — अपने पास, पास, बास, बहाँ, जो मैं रहा ह厌, फोग चलता है, कोई का बान संपलनिय, ग्रूरूरू का मतल fif दो ऐले, मैं पास. लोन देखता है, कि लुप आए. कौन है वाँ? कौन है वाँ? कौन है वाँ? मैं तुझे दो मिर्ब में फोन करती हूँ, ओके बाई यह क्या है? पारा उसे इतने हजीब से खबर चपी है ममी पापा और नंदनी का केस रियोपन होगा पुलीस फिर से तहकीकात करेगी अब क्या होगा प्रदीप? देखते हैं क्या होगा उसको किई कर दो टेसा दो कि अ अपी को जो सकता है क्योंकि तुम्हारी वजह से तुम्हारा नहीं चाहिए क्योंकि तर्वाजा खोलो कौन है यहाँ पर? कौन है? कौन है यहाँ पर? नंदनी? पर नंदनी तो मर चुकी है न? तुम नंदनी कैसे हो सकती हो? हाँ, नंदनी मर चुकी है मगर नंदनी के साथ जो अन्याय हुआ है उसका न्याय लेने के लिए नंदनी की आत्मा बटक रही है और तब तक बटकेगी जब तक कि उसे न्याय नहीं मिल जाता तुम मुझे यह समझाना चाहती हो कि तुम नंदनी की आत्मा हो? हाँ, यही समझाना चाहती हूँ तुमें अगर तुम नंदनी की आत्मा हो तो तुम्हें यह भी पता होगा कि 27 दिसंबर की रात को क्या हुआ था? बता दे हूँ तो बताओ, क्या हुआ था 27 दिसंबर की रात को? उस रात बहुत हो गया जी अब मुझसे बर्दाश्ट नहीं होता बर्दाश्ट नहीं होता मुझसे पताओ, Нृर्मला कैसे शांत हो जाओ क्यों सोग हो जाओ क्यों से शांत हो जाओ कैसे शांत हो जाओ बताईए पानी सर से उपर हो चुका है हम किसी से कुछ कह भी ने नहीं सकते निर्मला मुझे धुख है कि मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता तुम्हारी सहलत का जिम्मेदार मैं हूं निर्मला मैं ऐसा मत कहिए जी ऐसा मत कहिए आपकी वज़े से तो मैं जिन्दा हूँ वर्ना निर्मला अब मुझसे भी परदाश्ट नहीं होता है बस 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 कितना वहां 20 रुपए 20 रुपए नमस्ते मेडम नमस्ते मैं कुछ मदद करूं आपकी नहीं नहीं मैं चली जाओंगी थैंक यू बसे लखन एगोर्व एगोर्व काओंगी जिर्मला एगोर्व काओंगी जिर्मला पपाँ रिच्छा, तुम्हें जाना चाहते हो ना, कि इसका जिम्मेदार कौन है, हाँ, मैं जरूर जाना चाहूंगी कि इस सब का जिम्मेदार कौन है, बताओ मुझे, कौन है इस सब का जिम्मेदा, वो कौन है, ये जाने के लिए तुम्हें मेरी कहानी ध्यान से सुनने पड़ेगी, उस रात, हमारी घर में दो दो खुश्यां मनाई जा रही थी, एक तो मेरी मेडिकल कॉलेज में एडमेशन होनी की, और दूसरी मेरी भाई की, हमारा ट्रांसपोर्ट का बहुत बड़ा कारूपार था, और मेरी भाई ने, मेरी लिए भाभी पसंद कर ली थी, और जो भाभी पसंद कर ली थी, वो भाभी पहली बार हमारे घर खाने पे आ रही थी, आरे मा जल्दी करो, लगता है भया आ गए, ममी, पापा, देखो, भया आ गए, मेरी प्रेंड नहीं, बबली, अचली मेरी परेंस ने बहुत ही ओल्द फैशन नाम रखा था, तो मैंने अपना नाम बदल के बबली रख लिया, बबली, यह है मेरी सिस्टर नंदिनी, मेरे डाड, यह मेरी मॉम, अज़ो, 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 इस ओकी, हम लोग घ्या पे क्यो खड़े हैं, चली चल के खाना खाते हैं, हाँ, चलो खाना खाते, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था ना, कि पहले सारी बाते क्लियर होंगी, कमान बबली, खाना खाना के बाद भी तो हो सकती ना, नहीं, मैं पहले आप लोगों से कुछ बाते कर लेना चाहती हूं, मैं अपने पेरेंस के साथ नहीं रहती, तीन साल से अलग रह रही हूं, इंडिपेंडेंट, आप लोगों को कोई अतरास? अगर लड़की इंडिपेंडेंट रहा चाहती है, मापाप की मदद नहीं लेना चाहती, तो इसमें बुरा ही क्या है? नहीं, ये बात नहीं है, एक्चुली मुझे अपने परसनल लाइफ में, किसी का भी इंटेफेरेंस पर दाश्ट नहीं है, और यही ये वज़े थी कि मैंने अपने पेरेंस का घर भी छोड़ दिया, आपको कोई अतरास? नहीं बेटा, हम तो सिर्फ अपने बच्चों की खुशी चाहते हैं, और कुछ नहीं. इसका मतलब यह हुआ, कि मैं आप लोगों को पसंद हू, राइट? बेटा, जिस दिन से तुमने प्रदीप को पसंद किया है, उसी दिन से तुम हमारे घर की भहु बन चुकी हो. बस बेटा, मेरी यही की इच्छा है, कि जिस दिन तुम्हारी शादी हो, उस दिन तुम्हारे पेरेंट्स का अशेरिवात तुम्हें, और मेरे बेटे को ज़रूर मिलना चाहिए. क्यों? अगर मेरे पेरेंट्स नहीं आए, तो क्या मैं आपके बेटे के साथ, शादी नहीं कर सकती? अरे नहीं नहीं बेटा, हमने ऐसा तो नहीं कहा. ओके, जब सारी बाते क्लियर होई गई हैं, तो खाना खाते हैं. आए. नमस्ते. कहिए. जी, आप मुझे नहीं जानते. मैं परदीप अवस्ति का पिता हूँ, मनहर अवस्ति. और यह मेरी पतनी है. चाह, चाह. आईए, प्लीस. बैटिये, बैटिये प्लीस. सुनो भागयवान, देको कौन आया है? भरी पसाजी, मेरा ट्रांस्पोर्ट का बिजनस है. यह सुनकर, बहुत खुशी हुई. कहिए, मैं आपके क्या खिद्मत कर सकता हूँ? आपके मुझे बिला है? यह प्रदीप की मम्मी और यह जादी, यह मेरी पत्नी नलिनी. नमस्ते. आप खड़ी क्यों है? बैठे न? तुम भी आकर बैटो. वैटो? भारी पसाजी, हम आपसे आपकी बेटी बिमला के बारे में बात करने आये हैं. बिमला? माफ कीजिए, हमें बिमला से कोई लेना देना नहीं है. और वो यहां नहीं रहते हैं. भारी पसाजी, दमाना बदल चुका है. मेरा बेटा आपकी बेटी को पसंद करता है. और वो उसे शादी करना चाहता है. अरे उसे रोके! रोके उसे! उससे समझाईए! उसे मनाईए! देखिए! मेरे बेटी, किसी के घर की भवु बनने के लायक नहीं है. यह सब, शायद आप घुसे में कह रहे हैं. क्योंकि आपकी बेटी आपके साथ नहीं रहती और आपका घर छोड़के जा चुकी है. वो घर छोड़के जा चुकी है? हरे हम खुद अपने घर को छोड़के चले आये हैं. देखे यह विस्ती जी, आप बहु की रूप में बहुत बड़ी मुसीबत को मोलडे रहे हैं. मैं आपको समझा रहा हूँ. आप एख्याल दिल से निकाल दीजे, वरना आप बहुत पश्टाएंगे. अरे बसाथ जी, मेरे हालात कुछ ऐसे हैं, कि मैं अपने बेटे को ना नहीं कर सकता? शायद आप ठीके रहे हैं. कोई तक्दीर का लिखा हुआ थाल नहीं सकता है. पर हम दोनों उस शादी में शरीक नहीं होंगे. आपको समझाना मेरा धर्म था, और मैंने अपने धर्म का पालन किया है. यह मेरे बद्किस्मती है, यह बिमला मेरे बीटी है. और उसकी बुराया मैं गिनवा नहीं सकता हूँ. आगे आप चाने और आपका नसीब. नहीं डैड, मैं आपकी यह बात नहीं मान सकता. डैड बबली आजाद, खयाल और इंडिपेंडन्ट लड़की है. बेटा, मैं तुम्हारी पसंद ठुकराना नहीं चाहता. लेकिन मुझे दिखाई दे रहा है कि यह लड़की इतनी कम उम्रे में, अपने माबाप का गर छोड़कर चली आई, वो भी सर्व इसलिए कि उनका रोकना ठोकना उसे पसंद नहीं है. बेटा, हम लोग हिंदुस्तानी हैं, हमारे यहां यह ठीक नहीं समझा जाता है. बेटा, मुझे तो लगता है यह लड़की तुम्हारी जिंदगी में आका तुम्हें सुक नहीं दे पाएगी. और हो सकता है, बाद में तुम्हें पच्टावा भी हो. आप फिकर मत कीजे डैडी, मुझे पच्टाना नहीं पड़ेगा. और देखिए, मैं आपके इस ख्याल को खलत साबित करके रहूँगा. ठीक है बेटा, तुम्हारी खुशी में तुम्हारी खुशी है. थैंक यू डैड. यस! ना चाहते वे बिरिचा, पापा मान गए. और बहुत मश्किल से उन्होंने ममी को भी मना लिया. उमारे घर में बहुत दूमधाम से शादी की तयारें शुरू हो गई. वगर पिम्ला ने सबसे पहले जहका तब दिया, जब उसकी परंपरा के साथ शादी करने से साफ इंकार कर दिया. वो कोर्ट मैरिज करना चाहती थी. उसने ज़र भी नहीं सुचा, कि माबाब को कितनी खुशी मिलती है, जब पूरी परिवार के साथ उनकी बेटी की शादी धूमधाम के साथ होती है. खेर, पाड़ा के सिलसले में मैं पूरा मेरे रहती थी. हाँ, मेरा आना जाना जरूर लगा रहता था, लेकिन घर का महौल बदलने लगा था. वागर इस बात के बारे में, किसीने मुझे भनक भी नहीं पड़नी थी, और वहां भावी नहीं. पुरा बिस्नस अपनी कंट्रोल में कर लिया, मेरे भया को पूरी तरह अपनी मुठी में कर लिया था. जिस बात का पता, मुझे बहुत बात में पता चला. दो मिनिट प्लीज. देखो बबली, मैं कल की मीटिंग की तैयारी कर रहा हूँ. दो मीट रुको प्लीज. मुझे तुमसे बात करनी है. आच्छा बाब, बोलो. क्या बात है? मानोगे ना? आज तक मैंने तुम्हारी कोई बात नहीं मानी. बोलो, क्या बात है? देखो, ट्रांसपोर्ट का जो बिजनिस है न, यह तुम्हे उन्हों चाहियों पर नहीं पहुचा सकता, जहां मैं तुम्हें देखना चाहती हूँ. मेरी बात मानो, तो केमिकर के लाइन में चले जाओ. मैं भी तुम्हारी हेल्प करूंगी. बबली, यह तुम क्या कह रही हो? हमारे ट्रांसपोर्ट का बिजनिस अच्छा खासा जमा हुआ. और तुम चाहती हो कि एक जमा जमा बिजनिस छोड़कर मैं एक नया बिजनिस शुरू करूं? तो इसमें हर्जी क्या है? अब यह बिजनिस पापा ने तब शुरू किया था, जब पापा ज़्यादा पड़े लिखे भी नहीं थे. बहुत सट्रकों के लाइन में चले गए. और हमारे साथ तो ऐसा नहीं है न? कह तो तुम ठीक रही हो, पर क्या पापा मानेंगे? क्यों नहीं मानेंगे? तुम तो कहते थे कि पापा मुझे भोग की रूप में भी नहीं सुकार करेंगे. हमारी जी अपनी modern lifestyle है, उसे ब रिजेक्ट कर देंगे. पर ऐसा नहीं हुआ न? देखा, मैंने पापा के तुम अना लिया, अब तो मेरे लिए इतनी सी बात नहीं कर सकते पापा से. वो तो ठीक है बभली, लेकिन बिजनेस की बात करना? प्लीज, एक बाट राई तो करो, प्लीज. ओके, खुश? देरे देरे विम्ला भावी ने, सारा का सारा कारुबाय, अपने मुठी में कर लिया. बड़ी चालाकी और बड़ी होशाई के साथ, भाईया पापा से जोग भी पेपर दस्तखत करा थे. इस बात का पता थो, पापा को बहुत बात में पता चला. अरे विस्ती जी, आप आ गए? आपने अर्जेंट फोन के था, इसलिए मुझे आना पड़ा. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आए. चलिए. आए, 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 बाइटिये पिलीज. क्या बात आरी पशाजी, आपने मुझे अपने घर क्यों बुलाया? अविस्ती जी, आप जानते हैं मैं स्टाक एक्स्टेंज में काम करता हूँ. और रोजानम मुझे लोगों से मिलना जुलना पड़ता है. आज मुझे पता चला है कि आपने अपने तरम स्पूर्ट के कारोबार की तरफ ध्याम देना ही बन कर दिया है? हाँ हरी पसाजी, अब मेरे रिटायर होने के दिन आ गया है, बेटे की शादी हो गही है, इसलिए मैंने अपनी सारी जिम्मेदारियों का बोज अपने बेटे के कंदों पर डाल दिया है, और निश्चिंत हो गया हूँ. आप इतने निश्चिंत हो गये, क्या आपको अपने बेटे के विश्वासगाद का पता ही नहीं चला? हरे पसाजी, ये आप क्या कह रहे हैं? मैं सही कह रहा हूँ, मैंने आपको खबरदार किया था, क्या आप मेरे बीटी की रूप में एक मुसीबत को अपने घर लेके जा रहे हूँ, पर उस वक्त आपने मेरी बात नहीं मानी, आज उसका बयानक नतीज़ा आपके सामने आने आने वाला है. आरे पसाची, आप किस नतीज़े के बारे में कह रहे हैं? मेरी बीटी ने आपके बेटे को बहका कर, आपके तरहां स्पोर्ट का सारा कारूबार, आपके राइवल गुरूप, पवन तरहां स्पोर्ट को बेच दिया है. क्या? अविस्ती जी, आपके बेटे ने आपसे ऐसे काफ़ाद पर दस्ख़त करवाए होंगे, जो आपने उस काफ़ाद कुछ चिक नहीं किया होगा, बेका धक भी नहीं. आपका सारा पैसार कमीकल के दंदे में लगने जा रहा है. आप डूपने वाले हैं. अगर आप इन आलाद से निकलना चाहते हैं, या कुछ कर सकते हैं, वा आप जल्दी कीजिए. फिर्फ जल्दी, वरना… प्रदीव. येस डाइड. बेटे, ये क्या किया है तुने? मेरा सारा जमा जमाया कारोबार, मेरी गुडविल सब कुछ बैच दिया और मुसे पूचा तक नहीं? डाइड, इसमें problem क्या है? आज जमाना तरक्की कर रहा है, आगे बढ़ रहा है, और मुझे लगता है कि मैं इस केमिकल की फिल्द में तरक्की कर सकता हूं, आगे बढ़ सकता हूं. और आप शाइड जानते नहीं पर बबली को इस केमिकल फिल्द की अच्छी खासी knowledge है. अरे बबली बबली बेटा तुम हर बात में बहु को हमारे रास्ते की जंजीर बना कर क्यों गड़ी कर देते हो अरे ना पसंद होने के बावजूद भी मैंने तुम्हारी शादी उससे करा दी क्योंकि वो तुम्हें पसंद करती थी डाड अब जो भी मैंने आपसे कहा वो सिर्फ विसले क्योंकि बबली को यह सब पसंद है नहीं बेटा मैं तुम्हें यह नहीं करने दूँगा अरे वो बेवकूं लड़की तुम्हें तबाही के रासने पर ले जा रही है और मैं तुम्हें हर हाल में रोकूंगा मनोह रवस्ति जी अब बहुत देर हो गई है क्या देर हो चुकिए आपने अपने हाथों से अपना सारा कारोबार मेरे हावाले कर दिया है अब सब कुछ पेरे नाम पर है अब जैसा मैं कहूंगी वैसा ही होगा प्रदीब ये क्या कह रही है बहू डाड बबली ठीक कह रही है इसका मतलब ये हुआ ये तुने बेटा होकर अपने बाप के विश्वास को दोखा दिया ओ कमान डाड इससे फ़रग क्या पढ़ता है एक नेक दिन ये बिजनिस में रहू नहीं है अरे अपना कारोबार तुम्हारे हाथों में सौबते हुए मुझे खुशी होती लेकिन तुमने बहु के बहकावे में आकर अपने बाप की पीछ में छुड़ा घुम दिया अवस्ती जी ये मत भूलिएगा कि इस वक्त आप अपने नहीं मेरे ओफिस में खड़ें और मैं नह चाहती कि आपकी ये बखवास ओफिस वाले सुनें स्क्यूज मी डालें शौर एक काम कीजिए घर जाईए अपनी जबान बंद रखिये और अपने बुढ़ापे के दिन अपनी बीबी के साथ शान्ती से गुजारिए आप जा सकते हैं मेरे पती का अपमान करने की सबसे पर है तो आप मुझे ये बताईए कि बिना मेरी पर्मिशन के मेरे बेडरूम में आने के आपके हिम्मत कैसे हुए एक बात और मुझे बत्तिमीजी बर्दाश करने का कोई शौक नहीं अगर आपने अपना एरिटूर नहीं बदला तो याद रखिएगा अच्छा नहीं होगा क्या? समझी मदरिन लो क्या कहा तुने? इंसान की इज़द उसके अपने हाथों में होती है अगर इस घर में रहना है तो अपनी जबान बंद रखिए वरना आप तो जानती हैं बहुत सारे ओल एज होम्स खुले हैं इस शहर में आप दोनों को वहीं पटक्या जाओंगी आने थे प्रधीब को उसी से बात करती हूँ मैं सासुमा अब आपने किसी शवन कुमार को तो पैदा नहीं किया एक बात और याद दिलाना चाहूंगी एक बेटी भी है आपकी उसकी शादी वादी भी करानी होगी अगर आपने मेरे पती के सामने अपनी जबान खोलने की जुरत की तो इस बेटी की फ्यूजर का सत्यनाश करके रख दूंगी मैं समझी आप नयाव आउट रिचा विमला ने मेरी ममी पापा की जिंदेकी को नर्क बना दिया रोज रोज की छगड़े थानी और गालिया उनकी बर्दाश्ट से बाहर हो चुकी थी उन दोनों ने आत्माहत्या करने का फैसला कर लिया अपने बेटी के विश्वास खाथ से वो इतने इतने टूट चुके थे कि उनके सामने सिर्फ मौत ही एक रास्ता था मैं एक दो दिन के लिए आती जाती थी मकर वो दोनों इतने स्वाफिमानी थे कि किसी के भी सामने हाथ पहलाने से अच्छा उन्होंने मरचानल समझाओं और एक दिन जी कहिए बीटी मेरा नाम हरी परसाथ है आप मुझे नहीं जानती मैं बिमला का बाप हूँ अरे आप बिमला भावे के पापा है नमस्ते अंकल नमस्ते आम सो सॉरी मैं आपको पहचाने नहीं क्योंकि अच्छ पहली बार देखाया आपको कोई बात नहीं आये फ्लीज बैठिये हाँ जी अंकल कहिए देखो बीटी मैं बहुत जल्डी में हूं मगर तुमसे मिलना भी बहुत ज़रूरी था तुम जानती हो कि तुम्हारे गर में क्या हो रहा है क्या हो रहा है तुम्हारे माबाप दोनों बहुत तकलीफ में हैं तकलीफ में हैं? हाँ, और उसके जिम्हदार मेरे बीटी बिमला और तुम्हारे भाई हैं. दोनों राद दिन मिलकर उनका अपमान कर रहे हैं. क्या? हाँ, तुम्हारे माबाब तुम्हारे बाउश को लेकर बहुत चिंतित है. क्योंकि तुम कुछ दिन के लिए बंबई जाती हो और फिर वापस पुना चली आती हो. इसलिए तुम्हें पता ही नहीं चलता. तुम्हारे भाई ने तरंस्पोर्ट का सारा कारूबार बेच दिया है. और आंखे मून कर मेरी बीती की बताए हुए रास्ते पर चल रहा है. नंदनी बीती, अगर तुम्हारे माबाब को जल्दी उस गर से नहीं अटाया गया, तो वो लोग गुट-गुट टर मर जाएंगे. बस बीती, मुझे इतना ही कहना था, अब मैं चलता हूँ. अरे अब तक तुम तयार नहीं हुई, जल्दी करो नंदीनी के आने का वक्त हो गया है. रुको, यह लो. यह यह? तुमसे तो मैं तंगा आ चुकी हूँ, प्रदीप. तुम्हें याद नहीं है, इन पेपर्स पे हमें नंदीनी के सिगनेचर्स चाहिए थे. ओ, आम, आम सॉरी. सॉरी लाव दो. तुम्हारी बहन को वैसे भी आने की और जाने की जल्दी लगी रहती है. आज जब आए, आते ही सिगनिचर्स ले रहना. ओके. एक बात और. बुढ़े बुढ़िया को इस बात की कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए. वैसे भी, उन्हें यादी कहा होगा कि नासिख वाली प्रॉपर्टी उन्होंने नंदिनी के नाम कर रखी है. समझे तुम? स्वीठाट, यूर जीनियस. डाट? हमारा सब कुल तो छीन लिया तुने. अरे आप अपनी बेहन कभी सब कुछ छीन लेना चाहते हो? अच्छे भेटे तो तुम कभी बन नहीं पाए. अरे कम से कम अच्छे भाई तो बन जाते. मिस्टर मानोहर अवस्ती, चुप रही है आप. चुप रहो तुम? हमारा जीवन तो नर्ग बना ही दिया. अरे हमने सब परदाश कर लिया. अपनी बेटी तक कुम पता नहीं चलने दिया. अरे कल को उसकी शादी होगी, ये जमीन उसके लिए तो रहने देते. अब आप चुप रहेंगे, कुछ नहीं बोलेंग. अरे आप इसके मुह क्यों लग रहे हैं? ये वो प्रदीप नहीं है, जिसे हमने जनम दिया. ये तो अपनी बीवी का घुलाम है, घुलाम. खबरदार जो अब एक लफ्स भी मेरे पती के बारे में बोला तो. चिल्ला क्यों रही है, जूट नहीं बोल रही हूँ मैं. आरे मैं तो तेरे इस कमरे में कदम तक नहीं रखना चाहती. सुन ये जी, इतना आप मान सहने से तो अच्छा है कि हम कहीं सड़क पर जाकर पहल जाएं. चलिए. तो चले क्यों नहीं जाते आप लोग? अरे चला जाँगा. मैं नंदनी का इंतजार कर रहा हूँ।। उसके आते ही मैं यह से चला जाँगा। सुन रहे. क्या कह रहे हैं ये लोग? हाँ सुन रहा हूँ. आप लोग अभी जाएंगे. नहीं मैं नहीं जाओंगा देखता हो तुम क्या कर लेते हो मैंने कहां फाइल छोड़िए नहीं छोड़ूगा मैंने कहां फाइल छोड़िए नहीं बिर्मला, बिर्मला, बिर्मला बिर्मला पापा नंदनी, अगर दुनिया में ऐसी भाई, ऐसी बेटे होने लगे, तो सब का रिष्टों पर से विश्वास उठ जाएगा। और इचा, उसके बाद जो जो बिमला भावी चाहती रही, वो वो होता रहा। केमिकल के बिजनस में लगाया हुए सारा रुपया डूप गया था, ट्रांस्पोर्ट का बिजनस तो पहले ठप हो चुका था, अब उनकी नजर मेरी नासिक वाली समीन पर थी, जिससे हड़पने के लिए भाईया और भाभी में नकली कागजात बनवाए, पर उस पर मेरी चा आखों के पीछे होना चाहिए, इस सजा से उनका क्या होगा? फिर? उन्ही सजा तुम मैं दिलवाऊंगी, हाँ, मैं उन्ही सजा दिलवाऊंगी. नंदनी, तुम मुझे बताओ, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ? रिचा, सिर्फ तुम ही मेरी मदद कर सकती हूँ, तुम नासिक वाली जमीन का सौधा कर लो, और जो भी नकली कागजात है, वो सब सामने आ जाएंगे, और उसके बात क्या करना है, वो मैं देख लूँगी. ठीक है नंदनी, ऐसा ही होगा. अरे गरदारी साब, जब आपने एहमद भाई को कह दिया है, तो आप क्यों चिंता कर रहे हैं? आप बिल्कुल बेफिकर होके बैठिये. हाँ, उसी दामों में विकवाऊंगा भाई, जिस दामों में आपने मुझसे कहा है. अरे इतने पौश इलाके में आपका इतना आपके बैठिये? ठैंक यू. और गताए रिचा जी, खनास आप कैसे हैं? जी बिल्कुल ठीक है, मुझे मिस्टर प्रदीप आवस्ती से मिलना है. प्रदीप आवस्ती जी से? लेकिन आपके फादर खनास आप ने तो आवस्ती जी के फ्लाट का सौधा कैंसल कर दिया था? अच्छली मैं फ्लाट के बारे में कोई बात नहीं करने आई हैं. अच्छा, तो फिर किसलिए आई हैं आप? मिस्टर प्रदीप आवस्ती की एक बे अच्छा, और मुझे यह भी मालूम है कि अवस्ती जी उस जमीन को बेशना चाहते हैं. तो बस मैं उस जमीन को खरीदना चाहती हूं. ठीक है, कोई बात नहीं. मैं आज अवस्ती साब से फोन पर बात कर लेता हूं. और उनसे शाम को मिलने का वक्त है कर लेता हूं. फिर मै आपके इस फ्लैट के लिए पार्टी लाया हूं. अच्छा, कहा है पार्टी? तुम? तुम तो जर्नलिस्ट हो न? देखे, मैं कोई जर्नलिस्ट वर्नलिस्ट नहीं हूं. अच्छी ये फ्लैट मैं इसलिए देखना चाहती थी क्योंकि किसी ने मुझे कहा था ये फ्लैट हॉंटेड है. अब देखिए, आपको गलत पहां नहीं. कोई हॉंटेड प्लीस कम, आईए, आओ. आओ, अमद भाई. बबली, ये मिस खन्ना है, ये अपना फ्लैट और नासी की जमीन लेने में इंटेस्टेड है. और ये अमद भाई है, इस्टेड एजंट. हलो मैडम. तदीब भाई, थोड़ी देर के बाद इनके फादर खन्ना साब भी आने व आईए. सब ठीक था. मिस्टर अवस्ती, मुझे आपसे एक बात पूछनी है. प्लीज पूछिए. आपकी सिस्टर नंदनी ने ये नासीक वाली जमीन के पेपर्स कब साइन किये थे? अब, ये कैसा में उदा सवाल कर रही हैं? जब मेरे डाड ने ये बिजनेस, ये प्रॉपर्टी मेरे नाम की थी, उसी वक्साइन किया था? ये रही वोफाई. लगता है खन्ना साब आगा है, आप बेटिए वसी साब, मैं जा कर देखता हूँ, प्लीज. अरे, खन्ना साब आप? ये एसीपी राटर साब है. अलो सार. हलो. आईए आपी का इंदिजदार होड़ता सार. आईए खन्ना साब, प्लीज कम. अरे, एसीपी साब, आप यहाँ? मिश्टर खन्ना हमारे पुराने दोस्त हैं. अरो सार, प्रदी पवस्ती. इन्होंने कहां कि एक प्रापटी की डील कर रहे हैं, और आप आया जब इचने साइन कर दीजे. हम आ गए? मॉस्ट वेलकम सर. बैटी, वो नासिक वाली जमीन के काख़ाद देख लिए तुमने? हाँ पापा, मिस्टर प्रदीप आवस्ती एक फ्रॉड है. और इन पेपर्स पे इन्होंने अपनी बहन के जाली दस्तखत किये हैं. यह क्या पकपास कर रही हैं आप? मैंने कोई जाली दस्तखत नहीं किय जी हाँ, और इन्हें असली साबित करने के लिए आपके पास क्या सबूत है? और इसे नकली साबित करने के लिए आपके पास कौन सा सबूत है? मेरे पास कर दोनी नहीं कियान साबूत है? पत्रे पास कर दोनी नहीं चाहिती किया नहीं के लिए। इसे धूता है? कर दोनी नहीं किया है? माफ कर दो मुझे, माफ कर दो, रंधिरी. मैं इसी मौक्य की तलाश में थी. तुमने तु बड़ी सफाई के साथ, मेरे माता पिता को आत्मात्या करने पे मजबूर कर दिया. और उन्हें बचाते, बचाते, मैं भी मौत का शिकार हो गई. और आप, बड़ी आसानी से सारी जायदात हडब के? नहीं, नहीं. और सारी फसाद की चड़, यह औरत है. मिश्टर रावस्ती, क्या आप अपने माबाप के कातिल हैं? नहीं, नहीं, नहीं. कातिल? कातिल तो इनके लिए बहुत ही अच्छा शक्त है. भेडिया, शैतान, वेशी? क्या कम तुमें? इनोंने मेरे माबाप को, बहुत अपमान और बैसती की संदिकी दी है. उन्हें इतना दंखिया, कि उन्हें आत्मत्या करनी पड़ी. बोलो, बोलो, क्या ये सच है या नहीं? ये सच है, ये सच है. ये सच है. नंदिनी, मैं जोरत के बेगावें में आ गया था, और अन मुसे गलती हो गए, नंदिनी मुसे गलती हो गए. अरे, मेरे साथ तुम भी अपने माबब की कमीनी ओलाद हो? नहीं. मैंने कुछ नहीं किया. मैंने जो भी किया, तुम्हें रुजिया पागे किया. मैंने कुछ नहीं किया. तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो. तुम तु भी पराय घर से आएं थी. मागर भाय तुम्हें, तुम्हें क्या हो गया था? तुम तो एकलोते वारिश थे ना? तुम्हारा खुन इतना सपेत कैसे हो गया? मिश्टर प्रदीप अवस्ति, किसी को आत्मात्या करने के लिए मजबूर करना. यह हत्या से भी बड़ा गुना है. और अभी तुमने मेरे सामने कुबूल किया है, कि तुमने अपने माबाप को आत्मात्या करने के लिए मजबूर किया है. तुम्हारे जैसे लोगों के लिए मेरे दिल में कोई हमदर्दी नहीं. नंद्री मुस्से गलती हो गई, मुझे माप कर दो, माप कर दो नंद्री मुझे माप कर दो तुमने मेरी हत्या नहीं की, मगर तुमने मेरे माबाप को बहुत पेज़ती और सिल्लत भरी संदगी ती है तुम उनकी मौत के सिम्मेदार हो और इसलिए मैं यहाँ आया हूँ नंदरी तुम्हे कोई गलस प्रेमी भी अरे तुम तुम पुना में थी पम्मी पापा यहा रहते थे तो आप मुझे से के गलस में आप जाय हूँ झाल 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 झाल